हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं मनोज जोशी अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Manoj MLT. तो साथियों, हम बात कर रहे थे उत्तराखंड में जो मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट का एग्ज़ाम हुआ था मेडिकल कॉलेजों के लिए, तो उसका जो क्वेश्चन पेपर था उसमें से हम एमसीक्यूज़ कर रहे थे। तो हमने इस क्वेश्चन पेपर में लगभग फोर्टी फाइव क्वेश्चन कंप्लीट कर दिए हैं, उनको हमने कवर कर लिया इस फोर्टी फाइव क्वेश्चंस को। तो आज उसी में हम आगे बढ़ेंगे। तो हम छोटे छोटे पार्ट्स में एमसीक्यूज़ करने वाले हैं क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियो हो जाती है तो आप लोग भी बोर हो जाते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि अब छोटे छोटे दस एक वीडियो में हम दस क्वेश्चन का कवर करेंगे। तो आज का जो ये पार्ट थर्ड है जिसमें हम टेन क्वेश्चन कवर करेंगे। तो आप वीडियो में बने रहें। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपने चैनल पर डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो साथियों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है abnormal increase in volume of urine is called. ठीक है, क्वेश्चन है कि अगर यूरिन का जो हो जाता है इंक्रीज हो जाता है तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं। तो आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन है पॉलीयूरिया, बी ऑप्शन आपका ओलिगोयूरिया, सी ऑप्शन आपका एन्यूरिया, डी ऑप्शन आपका नेक्टूरिया। मीन्स आप का जो यूरिन है उसका नॉर्मल जो वॉल्यूम होता है ट्वेंटी फोर आवर्स में वो होता है two thousand M L पर twenty four hours per day. ठीक है, तो अगर उससे अगर टू थाउजेंड से ऊपर अगर आपका वॉल्यूम इंक्रीज कर टू थाउजेंड से इंक्रीज कर जाता है यूरिन का वॉल्यूम, तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम पॉलीयूरिया। तो आपका जो राइट आंसर है वो ए ऑप्शन आपका राइट आंसर है पॉलीयूरिया। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है sodium nitroprusside dipstick test is use use for the measurement of. जो आप सोडियम नाइट्रोप्साइड डिपस्टिक का इस्तेमाल करते हैं किस चीज़ के मेजरमेंट के लिए करते हैं, ये आपका क्वेश्चन है। आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन है ग्लूकोज टेस्ट के लिए, बी ऑप्शन है प्रोटीन, सी ऑप्शन है कीटोन के लिए, डी ऑप्शन आपका यूरोबिलिनोजन के लिए। तो जो आप सोडियम नाइट्रोप्साइड डिपस्टिक का इस्तेमाल करते हैं वो कीटोन के मेजरमेंट के लिए हम करते हैं। तो आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Method of physical separation of protein based on their ionic charge and molecular size. आपका क्वेश्चन है कि जब जो प्रोटीन है उसको हम उसके आयनिक चार्ज और मॉलिक्यूलर साइज के बेस पर किस मेथड से किस फिजिकल मेथड से हम उसको सेपरेट करते हैं, तो उसका आपको नाम बता, इसमें नाम बताना है। तो आपका आपके ऑप्शन है, आपको राइट ऑप्शन इसमें से चूज करना है। ए ऑप्शन आपका स्पेक्ट्रोफोटोमीटर और बी ऑप्शन है इलेक्ट्रोफोरेसिस, सी ऑप्शन आपका फ्लोरी फ्लोरीमीटर, डी ऑप्शन आपका ऑस्मोमेट्री। ठीक है, तो जो आप आयंस के चार्ज और मॉलिक्यूलर साइज के बेस पर हम जब प्रोटीन या फिर कार्बोहाइड्रेट लिपिड्स को हम अगर सेपरेट करते हैं तो उस फिजिकल मेथड को हम क्या बोलते हैं, किसके द्वारा करते हैं, वो आपका है बी ऑप्शन इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा। ठीक है दोस्तों, आपका जो राइट आंसर है इलेक्ट्रोफोरेसिस। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन देखते हैं। तो आपका अगला क्वेश्चन है, a blood donor who recently diagnose H B S A G positive should be defer deferred of defer for how long. ये कह रहा है एक रक्तदाता जो हाल ही में H B S A G positive से ग्रसित पाया गया है कितने समय तक रक्तदान नहीं कर सकता। ठीक है, तो आपके ऑप्शन हैं परमानेंटली, बी ऑप्शन है आपका, ऑप्शन आपका सिक्स मंथ, डी ऑप्शन आपका वन ईयर। जब तो दोस्तों अगर कोई पर्सन आपको हेपेटाइटिस बी से ग्रसित है, जिसे हम H B S A G बोलते हैं, अगर उसका पॉजिटिव आ जाता है तो वो आपका लगभग सॉरी वो परमानेंटली आपका ब्लड डोनेट नहीं कर सकता, यानी कि आजीवन वो ब्लड डोनेट नहीं कर सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आपका जो राइट आंसर है वो ए ऑप्शन है, परमानेंटली। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा, which of the following is called bad cholesterol. अब आपने अगर लिपिड प्रोफाइल पढ़ा है बायोकेमिस्ट्री में तो आपको पता होगा कि बैड कोलेस्ट्रॉल किसे बोलते हैं, गुड कोलेस्ट्रॉल किसे बोलते हैं। तो आपके ऑप्शन हैं, आपको बताना है इसमें कि बैड कोलेस्ट्रॉल कौन सा है। ठीक है, तो ए ऑप्शन आपका कोलेस्ट्रॉल, बी ऑप्शन आपका ट्राइग्लिसराइड, सी ऑप्शन आपका एच डी एल और डी ऑप्शन आपका एल डी एल। ठीक है, तो जो आपका राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका एल डी एल, जो कि डी ऑप्शन है, आपका राइट आंसर है। डी एल डी एल को ही हम क्या बोलते हैं, बैड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं। ठीक है, और जो आपका सी ऑप्शन आपका एच डी एल लिखा है, जिसे हम हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन के नाम से जानते हैं, तो ये आपका गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। एच डी एल आपका गुड कोलेस्ट्रॉल है और एल डी एल आपका बैड कोलेस्ट्रॉल है। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा test test which is used to differentiate Staphylococcus aureus from other Staphylococcus species. Question है आपका कि जो स्टेफाइलोकोकस ऑरियस है उसको हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे स्टेफाइलोकोकस की अदर स्पीसीज से, ये आपका क्वेश्चन है। आपके ऑप्शन है कैटा कोगुलेज टेस्ट से, बी ऑप्शन आपका कैटालेज टेस्ट से, सी ऑप्शन है यूरेज टेस्ट, डी ऑप्शन आपका ऑक्सीडेज टेस्ट से। तो हम जो स्टेफाइलोकोकस ऑरियस को स्टेफाइलोकोकस की अदर स्पीसीज से डिफ्रेंशिएट करने के लिए कोगुलेज टेस्ट हम करते हैं। तो आपका जो राइट आंसर है वो है ए ऑप्शन कोगुलेज टेस्ट। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा Salmonella and Shigella can be differentiate differentiated on the basis of which test. जो आपका साल्मोनेला और सीजेला है उनको आप डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, ये आपका क्वेश्चन है। कौन से टेस्ट के द्वारा आप उनको डिफ्रेंशिएट करेंगे? तो आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन है ग्राम स्टेनिंग के द्वारा, बी ऑप्शन आपका कैटालिस्ट टेस्ट के द्वारा, सी ऑप्शन आपका मोटिलिटी टेस्ट के द्वारा, डी ऑप्शन आपका एल इंडोलेज टेस्ट के द्वारा। तो जो राइट आंसर आपका दोस्तों वो है मोटिलिटी टेस्ट के बेस पर हम मोन साल्मोनेला एंड सीजिला को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है आपका one percent ammonium oxalate reagent is use for the counting of which test. तो जो हम one percent ammonium oxalate reagent का इस्तेमाल करते हैं, क्वेश्चन है। ठीक है, तो आपके ऑप्शन है, ए ऑप्शन है डब्ल्यू बी सी, बी ऑप्शन आपका प्लेटलेट्स, सी ऑप्शन आपका आर बी सी और डी ऑप्शन आपका स्पर्म। तो जो राइट आंसर है आपका वो है प्लेटलेट्स। तो हम जो one percent ammonium oxalate reagent का इस्तेमाल करते हैं वो प्लेटलेट काउंट के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। All of the followings are the functioning of blood except. और क्वेश्चन क्या है कि जो ये आपके ऑप्शन दिए हैं इसमें से आपको बताना है कि कौन सा ब्लड का फंक्शन नहीं है। ठीक है, तो ये एक्सेप्ट वाला क्वेश्चन है, मतलब इसमें से आपको वो ऑप्शन बताना है जो क्या कहते हैं ब्लड के फंक जो ब्लड का फंक्शन नहीं है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन है, ए ऑप्शन है आपका हार्मोन प्रोडक्शन, बी ऑप्शन आपका buffer system, C option oxygen transport port और डी ऑप्शन आपका न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन। तो आपके तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो कि फंक्शन है ब्लड के और एक ऑप्शन ऐसा है जो क्या है ब्लड का फंक्शन नहीं है। तो वो कौन सा फंक्शन है जो ब्लड नहीं करता है, वो है हार्मोन्स प्रोडक्शन। तो जो ए ऑप्शन है आपका वो राइट आंसर है, राइट आंसर है। ठीक है दोस्तों, और बाकी buffer system, oxygen transport port और न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन ये ब्लड का काम है। ठीक है, ये ब्लड के फंक्शन है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है which is the following test use to detect determine syphilis. जो हम सिफिलिस के लिए जो सिफिलिस को डिटेक्ट डिटेक्ट करने के लिए हम कौन सा टेस्ट करते हैं अपनी लेबोरेटरी में, ये आपका क्वेश्चन है। तो आपके ए ऑप्शन है A S O T, B है आपका आर ए फैक्टर, सी है आपका सी आर पी और डी ऑप्शन है आपका वी डी आर। तो दोस्तों जो हम अपनी लेबोरेटरी में सिफिलिस टेस्ट, सिफिलिस का डिटेक्शन के लिए जो टेस्ट करते हैं वो है आपका D option V D R L test, ठीक है, वेनेरियल डिजीज रिसर्च लेबोरेटरी जिसका फुल फॉर्म होता है। तो जो राइट आंसर आपका डी ऑप्शन। तो साथियों आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं, क्योंकि लंबी वीडियो हो जाती है तो आप लोगों का है तो हम छोटे-छोटे पार्ट्स में इसको करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अ, अगर आप मेरे चैनल पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू दोस्तों।